हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, भारतीय रेलवे ने एक और Vande Bharat को जो यहाँ पे अनाउंस कर दिया है, जो कि रहने वाली है आपकी VARANASI से लेकर के न्यू दिल्ली के बीच में चलने वाली Vande Bharat, जिसको आप आम भाषा में रिवर्स वीबी भी बोल सकते हैं। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए आपको बताना चाहूँगा कि एक Vande Bharat ऑलरेडी चलती है इस रूट के ऊपर, जो कि नई दिल्ली से सुबह खुलती है और दोपहर में VARANASI पहुंचती है। ठीक इसी की विपरीत दिशा के अंदर एक और Vande Bharat जो है रेलवे लेकर के आ रहा है, जो कि सुबह VARANASI से खुलेगी और दोपहर के समय में ये जो है नई दिल्ली पहुंच जाएगी और फिर इसका ही रिवर्स में जो है ऑर्डर में वापस रात को जो है आपको VARANASI पहुंचा देगी। ये जो चीज़ है ना, इसके ऊपर इतनी सारी चीज़ें मुझे आपके साथ शेयर करने के लिए इसलिए एक डेडिकेटेड वीडियो आपके साथ जो है बना रहा हूँ। हो सकता है आप में से काफ़ी लोग इस बात का यकीन ना करें, बट पिछले दस साल से VARANASI के लोग रेलवे बोर्ड से एक मांग कर रहे थे कि भाई हमको एक शताब्दी काइंड ऑफ ट्रेन बना के दे दो जो VARANASI से दिल्ली के बीच में चले, सुबह VARANASI से खुले और शताब्दी हो और अपना इस तरह से जो है चक्कर लगाए। दस साल पुरानी डिमांड है और दस साल पुरानी डिमांड को अब कहीं जाकर के सुना गया और रेलवेज ने आज से लगभग छः आठ महीने पहले कहा था कि आप थोड़ा सब्र और कर लीजिए, हम आपको शताब्दी नहीं एक Vande Bharat ही जो है पूरी दे देंगे। और आज कहीं जाके उनका जो है वो सपना पूरा होने वाला है और अब सुबह जो है वहाँ से VARANASI से एक Vande Bharat चला करेगी। चीज़ अभी तक कंफर्म नहीं है इस चीज़ को लेकर के कि ये ट्रेन मंडुआडीह यानी कि बनारस से चलेगी या VARANASI से चलेगी। का इनॉग्रल रन जो रहने वाला है वो तो मंडुआडीह से यानी कि बनारस से ही होगा। कमर्शियल रन जो होगा VARANASI से होगा या बनारस से होगा, दिस इज येट क्वेश्चनेबल। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं एक्साइटेड हूँ आपके साथ शेयर करने के लिए रेलवेज के इस MASTER STROKE को। लिटरली एक MASTER STROKE रहने वाली है ये Vande Bharat। इतनी सारी चीज़ों को ये सॉल्व करेगा और कितनी सारी ट्रेनों की मतलब और ट्रेनों के कॉम्पिटिशन वाली ट्रेनों की दुकानें ये बंद कराएगी ये ट्रेन, ये जो है आज मुझे आपसे डिस्कस करूंगा। और इस चीज़ का क्या इम्प्लीकेशन है, मतलब क्या बेनिफिट रहने वाले इस ट्रेन के चलने से, ये भी जो है डिस्कस करेंगे इस वीडियो के अंदर। सबसे पहले एक चीज़ समझिए, VARANASI Vande Bharat, अच्छा इसका व्लॉग देखा है ना तुमने, मैं आई बटन में लिंक दे रहा हूँ, व्लॉग देख लेना अगर नहीं देखा है तो। ये वाली जो Vande Bharat है दोस्तों, ये पहली Vande Bharat है भारतीय रेलवे के नेटवर्क में एंड लगभग चार साल बीत गए इसको शुरू हुए हुए। आज भी ये गाड़ी टॉप हिट के अंदर रहती है, मतलब कि फुल होने के मामले में, पैक होने के मामले में गाड़ी आज भी जो है पूरे टॉप पर है, समझ गए। और यही इसका जो बेनिफिट है, इसको VARANASI Vande Bharat मतलब जो रिवर्स वाली होने वाली है वहाँ भी मिलने वाला है। वहाँ पे भी ये गाड़ी जो है आपको इसी तरह से टॉप में दिखेगी, ठीक है। देखो, VARANASI आज के टाइम में बन रहा है आध्यात्मिक स्पिरिचुअल हब की तरह उसको जो है बनाया जा रहा है, क्योंकि वहाँ पे काशी विश्वनाथ मंदिर है, शिव जी का जो है काशी विश्वनाथ टेम्पल है वो है, वहाँ पे लोग वहाँ दर्शन करने जाते हैं, VARANASI के घाट देखने जाते हैं, मतलब एक आध्यात्मिक उसको एक उसको एक आध्यात्मिक जगह के अंदर जो है कहीं ना कहीं पोर्ट्रे किया, पोर्ट्रे का कर रहे हैं यार, है ही वो जगह वैसी, ठीक है। लोग जाते ही VARANASI इसलिए घूमने, टूरिज्म वगैरह के चक्कर से। तो लोगों का टर्न अराउंड टाइम को ना ये बहुत फास्ट कर देगा वाराणसी में। किस तरह से फास्ट कर देगा? जिन लोगों के पास वक्त कम है वो सुबह दिल्ली से Vande Bharat पकड़ेगा, दो बजे वाराणसी पहुंचेगा, शाम को करेगा भगवान के दर्शन। अब उस पर अगर बहुत ही कम टाइम है तो रात की शिवगंगा या मंडुआडीह बनारस सुपरफास्ट जिसको बोलते हैं वो पकड़ के रह जाएगा, नहीं तो वो रात को आराम से बनारस में बैठेगा, घाट एंजॉय करेगा, रात को खाना वाना खाएगा, जो करेगा, रात को सोएगा और सुबह उठ के Vande Bharat पकड़ लेगा और दिल्ली आ जाएगा। वहाँ पे जो लोग जा रहे हैं उनका टर्न अराउंड टाइम, मतलब एक बार इंसान वाराणसी में घुसने से लेकर उसके निकलने तक का जो टाइम है उसके अंदर कटौती होगी, जिससे वहाँ ज़्यादा टूरिस्ट आ सकेगा। क्योंकि एक जगह पे कभी ना कभी तो वहाँ उस जगह का जो स्पेस होता है वो सैचुरेट होता है, वहाँ पे होटल्स महंगे होने शुरू हो जाते हैं। अगर स्पेस सैचुरेट होना शुरू हो जाए किसी जगह पे तो, तो उसमें इकोनॉमिकली ये ना इतना बड़ा इम्पैक्ट ये ट्रेन क्रिएट करेगी। लेकिन वही वाली बात है कि हर इंसान उसको समझ नहीं पाएगा या देख नहीं पाएगा, तो आप उस चीज़ को समझने की कोशिश करो, ठीक है। एक और चीज़, ये ट्रेन जब सुबह वाराणसी से खुलेगी तो इसका मैं आपको स्केड्यूल बताता हूँ। सुबह छः बजे ये वाराणसी से खुलेगी, मतलब बनारस से खुलेगी, सात बज के पाँच मिनट पे, पैंतीस मिनट पे ये पहुँचेगी प्रयागराज, साढ़े नौ बजे कानपुर और दो बजे दिल्ली। ये इसका स्केड्यूल है। कानपुर से चलती है कानपुर शताब्दी। कानपुर शताब्दी दिल्ली के बीच में कई सारे स्टॉप्स लेती है, लेकिन ये गाड़ी कानपुर नई, नई दिल्ली के बीच में नॉन स्टॉप चलेगी, ठीक है। वो सुबह छः बजे कानपुर से निकलती है, ये साढ़े नौ कानपुर आएगी। अब उस ट्रेन में जितने भी ऐसे पैसेंजर्स हैं जिनको दिल्ली जाना है लेकिन ग्यारह बजे बारह बजे दिल्ली पहुंचना is not a mandatory, वो सब शताब्दी छोड़ देंगे, वो सब इसमें बैठ के आएंगे, क्योंकि सुबह छः बजे ट्रेन कोई नहीं पकड़ना चाहता। अगर मेरे पे एक ऑप्शन होगा साढ़े नौ बजे ट्रेन पकड़ने का, मैं साढ़े नौ वाली ट्रेन ही पकड़ूंगा। अच्छा, वो बंदा आपका हो गया राजधानी वगैरह ले लेगा, क्योंकि पूरी राजधानियों का गैंग आता है वहाँ से। नहीं, वो वो भी नहीं लेगा। क्यों नहीं लेगा? क्योंकि राजधानियों का गैंग भी शताब्दी के आगे पीछे ही आ रहा होता है सुबह सुबह ही। तो अगर आप कोई राजधानी प्रीमियम कैटेगरी से आना चाहते हो तो आपके पास ऑप्शन नहीं बचते, फिर आप Vande Bharat लोगे। एक तो ये रहा। जब ये तीन बजे खुलेगी तो ये किसके आगे खुल गई? ये खुल गई आईआरसीटीसी की तेजस के आगे। अब आईआरसीटीसी की तेजस के आगे खुलने से जो आईआरसीटीसी की तेजस है ना, वो दो दो हज़ार रुपये का टिकट काटती है आपका फॉर दिल्ली कानपुर, क्योंकि उसमें डायनेमिक बहुत तगड़ा लगता है, क्योंकि आईआरसीटीसी की अपनी ट्रेन है, उसके अपने डायनेमिक के रूल चलाते हैं वो, तो बहुत महंगा टिकट हो जाता है। तो जब भी वो ट्रेन फुल चलती है, मैंने एक दो बारी ट्रैवल भी करा उसके कमर्शियल्स में, वो ट्रेन दिल्ली कानपुर के लिए ही है, वो लखनऊ तो बस ऐसी रेस्ट करने जाती है, हार्डली उसमें पैसेंजर लखनऊ जाता है। तो दोस्तों उन सब लोगों को भी एक और अच्छी ट्रेन मिल जाएगी, आ, मतलब एक प्रीमियम कैटेगरी की ट्रेन, फास्ट एंड रिलायबल गाड़ी। Vande Bharat पे लोग अब थोड़ा ट्रस्ट भी करने लग गए हैं कि यार टाइम पे पहुंचा देगी, वो गाड़ी उन लोगों को मिल जाएगी और ये तीन बजे मिल जाएगी। तो अब एक चीज़ इसमें क्या होगी कि जो लोग शताब्दी, कानपुर शताब्दी लेकर के आ रहे हैं, जिनका सुबह सुबह का दिल्ली में काम है और रात को वापस भी आना है, तो वो सुबह ग्यारह बजे शताब्दी से उतरेंगे, अपना चार पाँच घंटे में जो भी वो काम निपटाएंगे, तीन बजे गाड़ी में बैठ जाएंगे और खट घर, शाम को सात बजे वापस घर भी आ गए। कितनी बढ़िया बात है, एक गाड़ी कई काम।
एक पंथ दो काज, वो कहावत सुनिए ना, कुछ कुछ वैसा सही इस गाड़ी के साथ जो है होने वाला है। और ये गाड़ी भी कुछ ऐसी चीज़ें जो है करने वाली है। पीछे का फ़ोटोज़ वगैरह कैसी लगी <laughs> ज़रा बताओ मुझे। और इस video में फ़िलहाल इतने रखते हैं। मैं मिलता हूँ बहुत जल्द आपसे एक और video में। कमेंट सेक्शन आप लोगों को खुला है, प्लीज़ अच्छे से डिस्कस करो, इस मुद्दे के ऊपर बातचीत करो कि क्या कुछ ये गाड़ी जो है कमाल करके दिखा सकती है। ठीक है, बाय बाय।